राधे राधे वीवर्स आज मैं आपको यह जीरो नंबर काना जी की ड्रेस बताऊंगी और बूलन ड्रेस है और इस तरीके से ड्रेस दिख रही है और बहुत सिंपल सी ड्रेस है कोई ज्यादा इसमें वह नहीं है लेकिन यह बहुत खुप्सूरस सी ड्रेस है इस तरीके से ब बारे में में बताऊंगी तो ड्रेस में रेड और बाइट कलर भी बनाऊंगी तो ऐसे एक नॉट लगा लेंगे और यहां हम बारे चेन बनाएंगे इसे बारे चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारे यह बारे चेन बना ली और फिर एक चेन और लेंगे और इसमें ऐसे डबल क्रोसिया बनाएंगे इसकी अगली वाली चेन फिर इससे अगली वाली चेन में डबल क्रोसिया फिर इससे अगली वाली चेन में डबल क्रोसिया तो यह पूरी यहां तक 12 लाइन हम 12 डबल करोसिय बनाते हुए जाएंगे तो हमने पूरी लाइन बना लिए यह हमने 12 चेन बनाई थी 12 में डबल करोसिय बनाई है और अब 3 चेन लेंगे इसे 1 2 3 उसके बाद में एक एक जो है इसमें हम दो दो बार डबल करोसिय बनाई एक चेन हमारी यह हो गई इसी में दो बार डबल करोसिय बनाते हुए जाएंगे एक होल में एक चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे तो है हमारी 24 चेन बन गए 24 डबल क्रोशिया बन गए नीचे बारह थे अब उपर हमने 24 बना लिए एक में दो बार डबल क्रोशिया बना गए अब फिर तीन चेन लेंगे और उसके बाद इसे पलट लेंगे और एक चेन के बराबर हमारी डबल क्रोसिया हो गई है और अब इसके अगली वैली चेन में एक डबल क्रोसिया बनाएं गई है फिर इस अगली वैली चेन में फिर एक डबल क्रोसिया फिर डबल क्रोसिया तो यह हमारी पांच चेन बन गए एक दो तेन चार पांच और अब यहां पांच चेन छोड़ेंगे एक दो तेन चार पांच यह से एक डबल क्रोसिया दो तेन चार पांच और यहां देखेंगे अब हम एक दो तेन चार पांच तो हमारी यहां पांच डबल क्रोसिया हो गई पीछे बैक में पांच डबल क्रोसिया हो गई और अब यहां पर पांच डबल क्रोसिया बनेंगी तो दो तेन चार और पाँच तो यह हमारी चोली बनके तैयार हो गए इस तरीके से और अब हम यहाँ तीन चेन लेंगे और इसी होल से एक डबल क्रोशिया इसकी अगली वाली चेन में दो बार डबल क्रोशिया तो सारी चेनों में हम दो दो बार डबल क्रोशिया लेते हुए यह पूरी लाइन कंप्लीट करें गए तो इसको कर लेते हैं पहले तो इसकी लाइन हमने एक बना लिये ऐसे और ये तीन चेन बनाएंगे ऐसे एक दो और ती तीन चेन बन गई है और ये लाइन हमारी स्टेके से बन गई है इसके उपर एक लाइन और बनाएंगे एक तो हमारा ये डबल क्रोसिया है इसके अगले वाले में दो बार डबल क्रोसिया बनाएंगे फिर अगली चेन में दो बार फिर एक चेन छोड़ देंगे इसमें एक ही डवल कुरुसिया बनाएंगे इससे अगली चेन में फिर दो बार डवल कुरुसिया बनाएंगे एक चेन में एक बार डवल कुरुसिया दूसरी चेन में दो डवल क्रोशिय बनाएंगे तो इस लाइन को भी हम इसी तरीके से complete करेंगे तो यह लाइन हमारी बन गई है इस तरीके से तो हमें दो ही लाइन में बनानी है ज्यादा बड़ी नहीं बनाना है इसका गहरा जो है वो दो लाइनों को ही गहरा है और अब हम इसमें दूसरा कलर एड़ करेंगे वाइट कलर उससे हम इसकी ये किनारी बनाएंगे तो दूसरा कलर एड़ करते हैं तो हमने यहां पर दूसरा कलर एड़ कर लिया है वाइट कलर का तो इससे हम इसकी आउट लाइ क्रोसिया बनाएंगे फिर इस चेन में हाफ डबल क्रोसिया उसके बाद एक चेन में दो बार हाफ डबल क्रोसिया बनाते हुए जाएंगे इसी होल से फिर एक बार डबल क्रोसिया इससे अगली चेन में हाफ डबल क्रोसिया उससे अगली चेन में फिर हाफ डबल क्रोसिया और और फिर तीसरी चेन में दो बार हाफ डबल क्रोसिया बनाएंगे इस तरीके की यह आउट लाइन करेंगे तो यह पूरी लाइन में इसी तरीके से बनाएंगे दो बार ऐसे इस तरीके से दो बार एकी एक चेन में और फिर तीसरी लाइन में दो बार डबल क्रोसिया तो यह लाइन हमारी पूरी बन गई है और अब हम इसकी यहां यह साइड से इसकी भी आउट लाइन करेंगे इस तरीके से एक में दो बार डबल करोसिया बनाएंगे इसे हाफ डबल करोसिया फिर इस से अगली चेन में हाफ डबल करोसिया दो बार बनाएंगे इसे तो इस तरीके से पूरी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे तो यह पूरा घेरा हमारा बन जाएगा तो ऐसे ही करते हुए हम गले तक और फिर नीचे साइट तक पूरा लेते हुए ऐसे ही आएंगे फिर इस से अगली चेन में हाफ डबल करोसिया इसी वह से फिर एक बार हाफ डबल करोसिया फिर इसा पिर एक बार half double crochet बनाएंगे तो यह गला है हमारा और इसी होल से फिर दो बार इसी में half double crochet बनाएंगे पिर इस से अगली चेन में हाफ डबल क्रोश हिया तो यह हमारा एक गला बन जाएगा इस तरीके से इसकी आउट लाइन हो जाएगी तो ऐसे ही हम पूरी करते हुए आएंगे हमारी इस तरीके की इड्रेस बनके तैयार को गई है और अब आधा जो हम इसी में इसमें कर देंके और इस तरीके सामने इसी डोरी संसा और इसमें जोड़ी सकते हैं तो इसमें तो मैंने यहां पे ज्ञाइंट करके बनाईए और इसमें मैं ऐसी साधा चैन बनाके बाहर से 5 इसे ई हैं फिए फेर अलग से वी बांत सकते हैं जैसे आपको पसंद हैं इस तरीके से चेन लेंगे 10 चेन 20 चेन जितनी लंबी या छोटी आपको डोरी पसंद हो उस तरीके से ऐसे बना सकते हैं तो ऐसे इस तरीके से बाधने के लिए बीच में आप इस तरीके से बना के बना सकते हैं तो यह पूरी में बना लूँ ऐसी ही चेन बनेगी इसकी पूरी में डोरी बना लूँ फिर आपको दिखाऊंगे तो यह हमारी ड्रेस बन गई है और इसमें हमने इस तरीके से यह छोटे छोटे इसमें मोती लटका दिये हैं और हम बाहर से बांद के अपने काना जी को ऐसे पहनाएंगे तो ड्रेस हमारी बन गई है अब इसका हम कैप बताएंगे तो यह पीली वाली ड्रेस का कैप है और इसी कैप के बारे मैं मैं बताओंगे तो यह जीरो नंबर काना जी का कैप है तो इसे में रैड कलर से बनाऊंगे एक इससे नॉट लगा लिए और इसी में मैं चार हाफ डबल क्रोसिया बनाऊंगे चार एक इसी होल से एक दो तीन चार यह चार हाफ डबल क्रोसिया बन गए और अब मैं जो चार है इन में से दो दो बार हाफ डबल क्रोसिया बनाऊंगे तो आठ हो जाएंगे फिर यह जो चेन है चेन में से एक इक चेन में दो दो बार हाफ डबल क्रोसिया बनाऊंगे इससे अगली चेन में दो बार हाफ डबल क्रोसिया इसको बना लेते हैं पहले तो हमारी यह नीचे इसमें चार थी इसके उपर हमने चार से आठ बना लिए और अब हम इससे अगली वाली चेन में हाफ डबल क्रोसिया बनाऊंगे एक फिर उससे अगली वाली चेन में दो बार हाफ डबल क्रोसिय है फिर अगली चेहन में एक वार ना बनाते हुए जाएंगे इसी तake से Derek इसमें एक में एक वार हाब डबल करोसिया और दूसरी में दो वार हाब डबल करोसिया बनाते हुए यह लाइन पूरी complete करेंगे तो हम इस लाइन को पूरा बना लेते हैं ऐसे तभी आपको बताइंगे तो इस तरीके से कम्प्लिट हो गई है और अब हम इसकी यह कि ऐसे हैट जैसी किनारी बनाइए तो इसके लिए हम हर चेन में दो दो बार डबल क्रोसिया बनाते हुए लाइन कंप्लेट करेंगे एक चैन में फिर इसी होल से दो बार फिर हाफ डबल क्रोशिय दूसरी चैन में दो बार ऐसे अगली चैन में दो बार हाफ डबल क्रोशिय तो हम इस लाइन को भी ऐसे ही कंप्लीट कर लें पहले हमारी पूरी एक कैप बन गई है और अब इसमें हम थोड़ी सी अपने किनारे जैसे बनाएंगे इसमें तो यहां सोई डालके इस तरीके से बनाएंगी क्योंकि ज्यादा बड़ी हैड हो जाएगी तो ऐसे पीछे दागा करेंगे और जैसे हमने इसमें यह किनारी बनाई है ऐसे ही इसमें भी बनाएंगे तो इससे सुन्दर बनाने के लिए इसमें मोती यह सब्सक्राइब आइटम इसमें लगा सकते हैं जो जिससे और खुपसूरत सी लगे तो हम इसमें ऐसे किनारी बनाते हुए यह पूरी कैप को डेक अभी दि तरीके स्च सफी ड्रेस अबहुत सुंदर सी ड्रेस स्पर्णी और पैनाने में भी बहुत आसानी से पहन ली ओर इनकी कयब है जो है टे है लगी है कि Wik in के बाल नहीं लगे hai जब बाल लग जांगे तो यह थिस तरीके से दिखेंगे हैं ऐसे इसे इनकी हैट है तो बहुत इजी बनने वाले यह बूलन ड्रेस है तो मैं दूसरी ड्रेस भी आपके सामने पहना कर इसका पोटू खीचूंगे तो यह हमारी दूसरी ड्रेस है जीरो नमबर काना जी की और यह हमारी जो हमने अभी आपके सामने बनाई है तो यह हमारी यह वाली ड्रेस है तो हमने दोनों आपके सामने पहना कर दिखाएं बहुत सुन्दर सी ड्रेस है बहुत जल्दी बन जाती है और जीरो नमबर काना जी के या इन से थोड़े से अगर जो बड़े हों, उनके भी इड्रेस बहुत अच्छे से आजाएगी, तो आपको ईड्रेस कैसी लगी, और मेरे बताने का तरीका आपको कैसा लगा? अगर आपको वीडियो पसंद ऐ ओ, बताने का तरीका पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, सेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, राधे राधे